हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे इंग्लैंड और पाकिस्तान के बीच में जो 4th T20 match खेला जाएगा, इसको डिटेल में कवर करेंगे। वीडियो कंप्लीट वॉच करना। अब देखो दोनों टीम्स के बीच में तीन टी ट्वेंटी मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें से भाई कंप्लीट सिर्फ एक ही मैच हुआ जो थी जो कि था सेकंड टी ट्वेंटी, यानी कि जो पहला टी ट्वेंटी और जो यहाँ पे थर्ड टी ट्वेंटी था दोनों टीम्स के बीच में, वो देखो बारिश की वजह से कैंसिल हुए। और जो मैच कंप्लीट हुआ था सेकंड टी ट्वेंटी वो विन किया था इंग्लैंड की टीम ने। मतलब इंग्लैंड की जो टीम है अभी भी जो इस सीरीज के अंदर लीड लेके चल रही है पाकिस्तान के साथ में। अगर पाकिस्तान इस मैच को विन करते तो दोनों टीम्स के बीच में ये सीरीज जो रहेगी वो एक एक के बराबरी पे खत्म होगी। अगर यहाँ पे इंग्लैंड की टीम ने इस मैच को विन किया तो इंग्लैंड की टीम इसी के साथ में भी सीरीज को विन कर जाएगी। तो इस मैच में आप लोग किस प्रकार अपना ग्यारह प्लेयर का टीम सिलेक्शन करोगे दोस्तों, कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे, किसको अपनी टीम में कैप्टनशिप पे रखना है भाई, किसको अपनी टीम में वाइस कैप्टनशिप पे रखना है, ये दो चीजें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लस आप लोग अपनी टीम के अंदर as a trump card player किसको ट्राई करोगे, मतलब ऐसे प्लेयर जिनका सिलेक्शन कम है, अगर आप लोग उनमें से किसी प्लेयर को ट्राई करते हो और वो प्लेयर अच्छी परफॉर्मेंस करते हो तो डेफिनेटली आपको एक तरफा विन करवा सकते हैं। लेकिन ट्रंप कार्ड प्लेयर के जो ऑप्शन होंगे ना, वो भी आपको थोड़ा सा सोच समझ के ट्राई करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि भाई सिलेक्शन कम है तो आप लोग किसी भी प्लेयर को उठा लो, ठीक है। कौन सा प्लेयर कब इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपको बताऊंगा और उस हिसाब से टीम सिलेक्शन करोगे डेफिनेटली आप लोग इस मैच में एक तरफा विन करके जा सकते हो। तो कंप्लीट वीडियो देखना, कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी। सबसे पहले दोस्तों चैनल पर नए होते हैं और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना, आने वाले किसी भी मैच की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी है। वीडियो पसंद आई, वीडियो में बताइए इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे तो यार वीडियो को लाइक करके अपना प्यार और समर्थन जरूर बनाए रखना। Telegram Channel का लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जाओगे, सबसे ऊपर टॉप में पिंड कमेंट है, वहाँ पे मिल जाएगा। क्लिक करके आप लोग सिंपली टेलीग्राम को जरूर से ज्वाइन कर लेना, because toss होने के बाद में कोई भी अपडेट्स होंगी, फाइनल टीम में कोई भी चेंजेस होंगे या फिर जो भी फाइनल टीम रहेगी इस मैच की या फिर किसी भी मैच की जो फाइनल टीम होती है वो आपको तो आफ्टर टॉस हमारे Telegram Channel पर अपडेट की जाती है। तो Telegram Channel का लिंक आपको कमेंट सेक्शन में जाओगे, सबसे ऊपर पिंड कमेंट है, मिल जाएगा। सिंपली क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। अब यहाँ से बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले मैच के बारे में। तो वेन्यू की बात करें तो केनिंगटन ओवल लंदन के वेन्यू पर यह मैच खेला जाएगा। विकेट की बात करें कि बैलेंस सरफेस आपको देखने को मिलेगा। बैलेंस सरफेस का मतलब ये रहेगा कि भाई बल्लेबाजों को और गेंदबाजों को दोनों को आपको यहाँ पे समान हेल्प यानी कि सेम आपको जो रहेगी वो हेल्प देखने को मिलेगी। मतलब अगर बल्लेबाज थोड़ा सा पिच के ऊपर टाइम बिताएंगे तो डेफिनेटली बल्लेबाजी थोड़ा सा ईजी हो सकती है, लेकिन अगर ज़्यादा जल्दबाजी करने की कोशिश करी बल्लेबाजों ने, ज़्यादा हिटिंग करने की कोशिश करी तो भाई कहीं ना कहीं गेंदबाजों रहेंगे वो इस चीज़ का बेनिफिट उठाएंगे और फिर यहाँ पे गेंदबाजों को विकेट मिलने के जो चांसेज है वो थोड़े से इंक्रीज हो जाएंगे, ठीक है। तो आप लोग ये कह सकते हो ओवरऑल कि भाई यहाँ पे एक बैलेंस सरफेस आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर मैं लास्ट मैच की बात करूँ इस वेन्यू पे, वो देखो इंग्लैंड वुमेन्स और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स के बीच में हुआ था, लेकिन उस मैच की भी बात करें तो इंग्लैंड वुमेन ने फर्स्ट बल्लेबाजी एक सौ छियासी रन करे, ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स चेजिंग में एक सौ तिरासी रन कर पाई थी, ठीक है। मैच को जरूर विन किया फर्स्ट बल्लेबाजी यानी कि इंग्लैंड वुमेन्स की टीम ने, लेकिन अगर आप लोग एक चीज नोटिस करोगे तो दोनों पारियों में स्कोर बढ़िया बना था, मतलब एक सौ तिरासी रन करे थे यहाँ पे, सॉरी एक सौ छियासी करे फर्स्ट बैटिंग इंग्लैंड ने और सेकंड बैटिंग ऑस्ट्रेलिया ने एक सौ तिरासी, मतलब वुमेन के मैच में भी एक सौ अस्सी प्लस का स्कोर बना है। तो आप लोग ये कह सकते हो कि कहीं ना कहीं अगर थोड़ा सा विकेट के ऊपर खुद को बल्लेबाज टाइम देंगे तो डेफिनेटली यहाँ पे मेंस के मैचेस में भी आपको अच्छे खासे रन देखने को मिल सकते हैं। अगर बात करें टी ट्वेंटी ब्लास्ट का लास्ट मैच हुआ था इस वेन्यू पे दो हज़ार तेईस के अंदर, उसमें भी देखोगे तो सूर्य की जो टीम थी उसने फर्स्ट बल्लेबाजी में 195 एक रन करे थे और ई डबल एस यानी कि एस एस की जो टीम थी उसने एक सौ निन्यानवे बना के भाई टारगेट को चेज भी कर दिया, मतलब एक सौ नब्बे एक सौ पचानवे प्लस का स्कोर बना दोनों पारियों के अंदर। तो आप लोग ये डेफिनेटली कह सकते हो कि भाई बल्लेबाजी यहाँ पे थोड़ा सा ईजी भी हो सकती है, लेकिन विकेट के ऊपर भाई बल्लेबाजों को थोड़ा सा टाइम जरूर यहाँ पे स्पेंड करना पड़ेगा, तब जाके डेफिनेटली बल्लेबाज इस वेन्यू पे या फिर इस विकेट पे एक अच्छी परफॉर्मेंस आपके लिए करके जा सकते हैं। अगर बात करें गेंदबाजी के अंदर तो पेसर्स को यहाँ पे थोड़ा सा एक्स्ट्रा हेल्प हो सकती है, क्योंकि इंग्लैंड के विकेट के ऊपर मैचेज है तो भाई कॉमन सी चीज़ है कि फास्ट बॉलर्स को हेल्प ज़्यादा रहेगी। स्पिनर के लिए विकेट के अंदर आपको टर्न बिल्कुल नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन स्पिनर विकेट जरूर निकाल सकते हैं अगर कोई बल्लेबाज उनके पीछे हिटिंग करने जाएगा। अगर पिछले दस मैच की बात करी जाएगी तो फास्ट बॉलर्स ने इस विकेट के ऊपर सतहत्तर यानी कि सतहत्तर विकेट लिए और स्पिन गेंदबाज इस विकेट के ऊपर केवल चालीस विकेट निकाल पाया। तो आप लोग देख पाओगे ऑलमोस्ट यहाँ पे डबल के आसपास आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा फास्ट और स्पिन के बीच में। तो फास्ट बॉलिंग हमेशा फॉरेन कंडीशंस में इंपॉर्टेंट रहेगी। स्पिनर को विकेट तभी मिलेंगे जब बल्लेबाज उनके पीछे हिटिंग करने जाएगा। विकेट के अंदर स्पिनर के लिए आपको उतनी हेल्प देखने को नहीं मिलेगी। रेनी कंडीशन से एक बार फिर से इस मैच में कहीं ना कहीं बारिश के चांस हो सकते हैं और बारिश आएगी तो भाई एक चीज़ मान के चलो, अब तक टॉस ना होना तब तक आपको कोई भी सिंगल कॉन्टेस्ट ज्वाइन नहीं करना है। अगर बात करें पिछले पांच मैच की तो भाई यहाँ का जो एवरेज स्कोर है वो लगभग एक सौ छप्पन के आसपास है, लेकिन बल्लेबाजी दोनों टीम्स की बढ़िया, तो कहीं ना कहीं मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप लोग एक सौ साठ से एक सौ सत्तर, एक सौ पचहत्तर के आसपास का स्कोर एक्सपेक्ट करके अपना टीम सिलेक्शन जरूर करना। अगर थोड़ा बढ़िया बल्लेबाजी करी जाएगी तो वही स्कोर जाके एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे तक भी पहुंच सकता है, ठीक है। अगर पिछले हेड टू हेड की बात करें दोनों टीम्स के बीच में पाँच साल में सोलह मैचेज हुए, दस इंग्लैंड ने और पाँच यहाँ पे पाकिस्तान की टीम ने वोन कर रखे हैं। इंग्लैंड के पिचेस के ऊपर इंग्लैंड की टीम फेवरेट रहेगी, ये चीज़ तो भाई साहब आप लोग मान के चलना। पिछले पाँच मैच की फॉर्म में इंग्लैंड ने तीन विन करे, पाकिस्तान भी तीन ही विन कर पाई है। तो एक बैलेंस सरफेस है, बैटिंग को थोड़ा सा एक्स्ट्रा हेल्प हो सकती है अगर गेंदबाजी के साथ में कंपेयर करके देखा जाएगा। फास्ट इंपॉर्टेंट रहेगी स्पिन के मुकाबले, ये थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। अभी चलते हैं टीम सिलेक्शन पे। सबसे पहले आएंगे दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में इंपॉर्टेंट जो ऑप्शन है उनके बारे में सीधा सीधा बात करेंगे। बटलर रहेंगे, रिजवान रहेंगे, फिलिप सोल्ट रहेंगे। देखो विकेट कीपिंग सेक्शन से तीनों प्लेयर इंपॉर्टेंट है। एक मैच जो कंप्लीट हुआ वहां पे अस्सी प्लस की पारी खेली जोस बटलर ने, रिजवान को स्टार्ट उतना बढ़िया नहीं मिला। इनके सामने इंग्लैंड की टीम ने इनिशियल ओवर में स्पिन गेंदबाजी का यूज किया और ये मोइन अली के सामने अपना विकेट थ्रो करके चले गए। लेकिन भाई बहुत ही टैलेंटेड प्लेयर है रिजवान। देखो टी ट्वेंटी मैचेस का छोड़ के गलती मत करना, चले ना चले एक अलग चीज़ है, बट आप लोग अपनी स्मॉल लीग की टीम में तो जरूर से बैक करके चलोगे। अगर बात करें फिलिप सोल्ट की, ये देखो तगड़े हार्ड हिटर प्लेयर है, रिसेंटली आईपीएल के अंदर अच्छी परफॉर्मेंस करी थी कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम के लिए। और यहाँ पे भी देखोगे पहले मैच में इनको एक अच्छा स्टार्ट तो मिला था, लेकिन यार उस स्टार्ट को ना ये बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पाए। अपना विकेट थ्रो किया था स्पिन गेंदबाज इमाद वसीम के अगेंस्ट, ठीक है। तो इनके सामने भी कहीं ना कहीं स्पिन गेंदबाजी का यूज किया गया और भैया स्पिन थोड़ा सा कमजोरी रहेगी प्लेयर्स की, स्पेशली अगर बात करूं मैं इंग्लैंड के प्लेयर्स की, क्योंकि पाकिस्तान तो नॉर्मली देखो स्लो पिचेस के ऊपर भी खेलते हैं भाई ज़्यादा मैचेस, तो ये तो फिर भी स्पिन को बढ़िया खेल के निकल जाएंगे, लेकिन इंग्लैंड के प्लेयर को स्पिन पे थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है और फास्ट बॉलिंग को उतना ही ज़्यादा बेहतर तरीके से इंग्लैंड के प्लेयर खेल पाएंगे। तो आप लोगों के पास में फिलिप सोल्ट, मोहम्मद रिजवान और जोस बटलर तीनों देखोगे कॉमन पिक्स है भाई। अगर आपको किसी प्लेयर को ड्रॉप करके थोड़ा सा रिस्क उठाना है सो आप लोग यहाँ से फिलिप सोल्ट के ऊपर हल्का सा रिस्क उठा सकते हो अपनी टीम से ड्रॉप करके।
उसके बाद में आजम खान थोड़ा नीचे बल्लेबाजी, लेकिन अभी मैं उतना प्रेफर नहीं करूंगा। बैटिंग सेक्शन के अंदर आएंगे बाबर आजम कॉमन रहेंगे। लास्ट मैच इनको भी एक स्टार्ट मिला था, बट ये भी उसको बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पाई। छब्बीस गेंद में बत्तीस रन की पारी थी, काफ़ी अच्छे प्लेयर है। और देखो एक गलत शॉट के चलते लास्ट मैच अपना विकेट थ्रो किया था, अदरवाइज हो सकता है कि पाकिस्तान शायद उस मैच को विन भी करके निकल जाती है। तो बाबर आजम एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है स्मॉल लीग के पर्पज से, और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की भी अच्छे विकल्प रहेंगे। उसके बाद में जोनी बेस्टो ने देखो इक्कीस रन की पारी खेली थी सेकंड टी ट्वेंटी जो कि कंप्लीट मैच हुआ था उसकी मैं बात कर रहा हूँ। और ये आए थे भैया सेकंड डाउन पे बल्लेबाजी करने। एक चीज़ आप लोग थोड़ा सा समझना, देखो इंग्लैंड के जो लास्ट मैच के यानी कि जो मैच इनका कंप्लीट होता सेकंड टी ट्वेंटी, वहां पे इंग्लैंड को ना एक स्टार्ट बढ़िया मिला, क्योंकि बटलर और सबसे पहले तो फिलिप सोल्ट ने थोड़े बहुत रन करे, उसके बाद में Will Jacks और जोस बटलर ने थोड़े से रन करे, उसके चलते जोनी बेस्टो की जो बल्लेबाजी थी ना वो थोड़ा सा लेट आई थी। लेकिन अगर बाई चांस इंग्लैंड के एक दो विकेट जल्दी गिर गए ना तो जोनी बेस्टो को प्रॉपर बल्लेबाजी का मौका मिल जाएगा, और अगर ये अपने विकेट की वैल्यू समझ के बल्लेबाजी करेंगे तो डेफिनेटली ये आपके लिए एक अच्छा ट्रम्प कार्ड ऑप्शन हो सकते हैं और काफ़ी अच्छे प्लेयर है। आईपीएल के अंदर पंजाब की टीम के लिए दो तीन मैचेस में ठीक ठाक पारियां थी, बाकी उतना कोई रिसेंट फॉर्म इनकी बढ़िया नहीं थी। फखर जमान देखोगे लास्ट मैच यानी कि जो कंप्लीट हुआ था सेकंड टी ट्वेंटी उसके अंदर इनका सिलेक्शन काफ़ी कम था, लेकिन हमने अपनी टीम में डिफरेंशियली बैक किया था और लास्ट मैच में इस प्लेयर ने इक्कीस गेंद के अंदर पैंतालीस रन की पारी खेली। इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज है, नॉर्मली ओपनिंग करने वाला प्लेयर है, बट ओपन करता हुआ तो आपको नहीं दिखेगा, मिडल में एक अच्छा इंपॉर्टेंट ऑप्शन आपके लिए बन सकता है। Will Jacks common भाई साहब लास्ट मैच में एक अच्छी पारी सैंतीस रन की और फास्ट गेंदबाजी को तो बहुत ही बढ़िया तरीके से खेल के जाएगा और आईपीएल में एक मैच में शतक भी लगाया था, आप, अगर आपको ध्यान हो आरसीबी की टीम के लिए, वहां पे स्पिन को भी बहुत बढ़िया खेल के गए थे बंदा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, अगर टीम को जरूरत पड़ती है तो बीच में एक दो ओवर इनके साथ में निकलवा भी सकते हैं, अदरवाइज बल्लेबाजी से तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब देखो यहाँ पे हैरी ब्रुक और सैम अयूब दो ऐसे प्लेयर आपको मिलेंगे जिनका सिलेक्शन कम है, लेकिन हैरी ब्रुक का बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है, ऑलमोस्ट आप लोग ये मान के चलो थर्ड से फोर्थ डाउन जाएगा, जबकि सैम अयूब करेंगे भाई ओपनिंग बल्लेबाजी पाकिस्तान की टीम के लिए। तो अगर आपको थोड़ा सा रिस्क उठाना है कहीं ना कहीं, आप लोग या तो यहाँ से देखो हैरी ब्रुक को डिफरेंशियल रख लो या फिर भैया सैम अयूब के साथ में जा सकते हो। लेकिन देखो हैरी ब्रुक ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, क्यों हो सकते हैं, क्योंकि भाई ये मिडल में बल्लेबाजी करेंगे, उस टाइम पे गेंद उतना स्विंग भी नहीं करेगी, लेकिन जब सैम अयूब ओपन करने आएंगे ना तो गेंद हल्का सा स्विंग भी करेगी और उसके चलते विकेट जाने के भी थोड़े से चांसेस हाई रहेंगे। तो आप लोग अगर रिस्क उठा सकते हो अपनी टीम के अंदर, सो हैरी ब्रुक या फिर सैम अयूब में से कोई भी एक प्लेयर अपने अकॉर्डिंग डिफरेंशियल चॉइस में ले सकते हो। उसके बाद में नीचे आपको कुछ खास ऑप्शंस देखने को नहीं मिलेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन के अंदर शादाब खान हटा दो भाई, गेंदबाजी में उतनी कोई क्वालिटी नहीं है, लास्ट मैच में भी आपने देख लिया होगा। मोइन अली देखो इनके साथ में जाने का रीजन पता है क्या है, क्योंकि लास्ट मैच में जो कंप्लीट मैच हुआ था उसके अंदर पूरे चार ओवर करवाए थे और दो विकेट इनके नाम थे। सबसे बड़ा रीजन ये कि इस बंदे ने पूरे चार ओवर करवाई, प्लस बल्लेबाजी भी देखोगे तो लियाम लिविंगस्टन से ऊपर इन्होंने करी थी, तो वो भी कहीं ना कहीं प्लस पॉइंट है। तो वहां पे भी पंद्रह बीस रन की पारी एक विकेट भी निकाल दे, चालीस पचास पॉइंट्स दे जाएगा भाई। टी ट्वेंटी में चालीस पचास पॉइंट्स बहुत मायने रखेंगे, ये ध्यान में रखो, ठीक है। उसके बाद में सैम करन लास्ट मैच नहीं खेले, इस मैच में देखना पड़ेगा कितने परसेंट चांसेस है। लास्ट मैच की बात करूँ तो देखो यहाँ पे अगर बात करूँ तो जोस बटलर अवेलेबल नहीं थे तीसरे टी ट्वेंटी के लिए, क्योंकि इनको बेबी हो रखा था भाई, तो ये वहाँ पे अवेलेबल नहीं थे। हो सकता है इस मैच में ये आपको अवेलेबल दिखेंगे, बाकी कोई अपडेट आएगी टॉस के बाद या फिर भैया इस वीडियो के बाद में, सो मैं आपको वहाँ पे टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, ठीक है। अभी देखो लियाम लिविंगस्टन ए गेंदबाजी जरूर करवाई थी अगर मैं लास्ट मैच की बात करूं, लेकिन एक ही ओवर गेंदबाजी करवाई थी और उस ओवर के अंदर इनको एक विकेट मिला भी था। बल्लेबाजी बहुत नीचे करी थी। दूसरा, जब बल्लेबाजी आई थी भाई उतनी गेंदें भी नहीं बची। अगर टीम इस मैच में बाई चांस सुपर प्रमोशन दे दे हिटिंग के लिए तो एक अलग चीज़ है, नॉर्मल बैटिंग ऑर्डर के साथ में उतरेंगे तो I think शायद उतना ज़्यादा बेहतर ऑप्शन ना बने। उसके बाद में इफ्तिखार अहमद ठीक ठाक हिटिंग करके गए थे, बट उतना खास नहीं लगे मुझे। इमाद ने देखो पूरे चार ओवर करवाई, बल्लेबाजी आई वहाँ पर भी बीस बाईस रन की पारी और दो विकेट भी लिए, तो वो एक अच्छी इनकी मैं कहूँगा भाई गेंदबाजी। और ये तो मैंने आपको पहले भी क्लियर किया था कि भाई इमाद वसीम गेंदबाजी से इंपॉर्टेंट है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज रहेंगे। और शदाब के साथ में जब मैंने कंपेयर किया था तो आपको क्लियर बोला था कि शदाब के कंपेयर में इमाद ज़्यादा बेहतर विकल्प है, तो इमाद ने लास्ट मैच अच्छी गेंदबाजी ऑलरेडी करवा रखी है। बॉलिंग सेक्शन के अंदर फास्ट बॉलिंग इंपॉर्टेंट रहेगी, उसमें कोई डाउट नहीं है। शाहीन अफरीदी लास्ट मैच तीन विकेट, जोफ्रा आर्चर को मैं बैक करूंगा और फर्स्ट अगर गेंदबाजी इंग्लैंड करेगी इस मैच में, आप लोग जोफ्रा के साथ में डिफरेंशियली कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में जा सकते हो। मोहम्मद आमिर ने देखो विकेट नहीं मिले, लेकिन गेंदबाजी बहुत बढ़िया करवाई। चार ओवर में बत्तीस पैंतीस के समथिंग रन थे, उतने महंगे साबित नहीं हुए, लेकिन विकेट नहीं मिला वो एक अलग चीज़ है। तो डिफरेंशियली चॉइस में आप लोग रख सकते हो क्योंकि अच्छा खासा स्विंग करवा सकते हैं गेंद को। उसके बाद में रऊफ के पास में पेस बहुत बढ़िया रहेगी, लास्ट मैच में दो विकेट निकाले। जॉर्डन आपके पास में एक अच्छा विकल्प है, यहाँ से रीस टोपली आपके पास में एक बेहतर विकल्प है। और एक चीज़ ध्यान में रखना भाई, यहाँ से देखो रीस टोपले के पास में ना स्विंग बहुत बढ़िया है, और अगर आपको डेथ का कोई गेंदबाज चाहिए ना तो आप लोग यहाँ से बैक कर सकते हो क्रिस जॉर्डन को अपनी टीम में। तो ये थोड़ा सा चीज़ें ध्यान में रखना, बाकी आपकी चॉइस रहेगी, आप लोग किसी भी प्लेयर को ड्रॉप करके यहाँ से एक एक्स्ट्रा गेंदबाज को अपनी टीम में बैक करो, चाहे वो फिलिप सोल्ट को ड्रॉप करो, Will Jacks को ड्रॉप करो, या फिर आप लोग मोइन अली को ड्रॉप करके एक प्रॉपर गेंदबाज के साथ में जाओ, ये डिपेंड आपके ऊपर करता है। बाकी अभी भी ये दो ऑप्शंस बेस्ट रहेगी। अगर यहाँ पे मान लीजिए इंग्लैंड पहले गेंदबाजी करेगी तो मैं क्रिस जॉर्डन या फिर रीस टोपले दोनों में से किसी एक को अपनी टीम में जरूर बैक कर सकता हूँ, ये ध्यान में रखना। तो अभी मेरी जो ग्यारह प्लेयर की टीम है दोस्तों वो तो बन के क्रिएट हो चुकी है, जो कि मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। आप लोग देख पाओगे मेरी टीम में ग्यारह प्लेयर आ चुके हैं। चेंजेस कहाँ करोगे, फिलिप सोल्ट को ड्रॉप कर सकते हो, फखर जमान को ड्रॉप करके रिस्क उठा सकते हो, यहाँ से मोइन अली को ड्रॉप कर सकते हो। देखो ये जो तीन प्लेयर है जिनके ऊपर मैंने सर्कल किया, इन तीनों में से कोई भी प्लेयर आप लोग ड्रॉप करके क्रिस जॉर्डन, रीस टोपले या फिर अदर कोई भी प्लेयर जॉनी बेयरस्टो जैसे उनके साथ में आप लोग जाना चाहो जा सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप लोग किस अप्रोच के साथ में उतरोगे। फिलहाल ये मेरी ग्यारह प्लेयर की डेमो टीम मान के चलना, आफ्टर टॉस कोई भी चेंजेस बनेंगे आपको टेलीग्राम पे अपडेट किया जाएगा। कमेंट सेक्शन में लिंक है, फटाफट जाके टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। Captaincy vice captaincy common option Jos Buttler, Babar Azam, unique option में देखो यहाँ पे आपको कुछ अलग करना है, सो आप लोग उसके अंदर किसको ट्राई करोगे, रिजवान आपके लिए एक बेहतर विकल्प है, Will Jacks को ट्राई कर सकते हो, पहले गेंदबाजी इंग्लैंड करती है जोफ्रा के साथ में जा सकते हो, पाकिस्तान पहले करती है सो आप लोग शाहीन अफरीदी और हरीस रऊफ में से किसी एक को डिफरेंशियली कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी कर सकते हो। टोटली सेफ ऑप्शन में मैक्सिमम बंदे इन्हीं के साथ में आएंगे कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी, जोस बटलर और बाबर आजम के साथ, ठीक है। इनके अलावा यूनिक क्या करोगे वो मैंने आपको ऑलरेडी चीज़ें बता दी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा, पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर से ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोस आपको मिस नहीं करने। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।